हेलो स्टूडेंट्स आज हम बात करेंगे कन्वेंशनल सोर्सेस ऑफ एनर्जी के बारे में तो देखो कन्वेंशनल सोर्सेस क्या कहलाते हैं वो सोर्सेस जो की पुराने टाइम से यूज किये जा रहे हैं जैसे की फॉसिल फ्यूल से एनर्जी यूज कर निकालना यूज करना ठीक है फॉसिल फ्यूल यानि कि आप समझ सकते हैं कोल हो गया पैट्रोलियम हो गया नैचुरल गैस हो गया हाइड्रो हो गया यानि कि पानी से विदुद बनाना विजली बनाना ठीक है न्यूकलियर यूज करना विंड यूज करना इस तरीके से हम देख सकते हैं तो देखो अगर मैं बात करूँ कि पूरा अगर energy का मैं source देखता हूँ तो ये देखो आपको जो pie chart दिख रहा है ये coal का petroleum and natural gas से hydro से nuclear से wind से कितनी किस तरीके से हम energy create करते हैं अपने use के लिए उसके बारे में आपको segment में दिखाया गया है ठीक है तो देखो यहाँ पर मैं conventional sources की बात कर लेता हूँ तो पहला हो गया fossil fuel thermal power plant thermal power plant में क्या होता है आप coal को use करते हो उसको burn करते हो जो heat generate होती है उससे आप पानी को heat करते हो और steam में convert करके उससे electricity generate करते हो इसी तरीके से hydro power plant hydro power plants में क्या होता है आप water को use करते हो dam बनाते हो dam बनाने के बाद देखो यहाँ पर द दैम बनाया और यहाँ पर एक gate लगाया यह डैम का पूरा reservoir हो गया और यहाँ से आपने यह power house था जनरेटर था और यह turbine blades लगी हुई है तो यहाँ से आपने water को release किया तो इस turbine blades पर आएंगी और यह turbine blade बहुत तेजी से rotate होगा और यहाँ पर अल्टरनेटर और जनरेटर लगे होंगे जिससे EMF generate होगा और electricity generate हो जाएगी और outlet इसका पानी का river पे चला जाएगा ठीक है देखो यह हो गया hydro power plant के बारे में देखो मैं और तो improvement के बारे में बात करूंगा जो conventional sources में improvement हुए थे जैसे कि biomass energy ठीक है कि biomass को आप कैसे use करते हैं या फिर आप इसको simply समझ सकते हैं कि जैसे आप goober gas बनाते हैं ठीक है यहाँ से आप slurry डालते हैं इसको earth के अंदर आप छोटा सा गड़ा बनाके भी कर सकते हैं तो यहाँ से soil और यह सारी laser और manure मिल जाता है basically यहाँ पर goober gas का use करते हैं और हम gas अपनी यूज की निकाल लेते हैं like methane बन जाती है और इसको आप different sources के लिए जैसे खाना बनाने के लिए आप यूज करते हैं तो यह biomass energy हो गई ठीक इसी सरीके से आप wind energy को समझ चकते हैं यानि कि बवन चक्की आपने देखी होगी तो देखे wind energy में क्या होता है आपने बड़े-बड़े wind turbines देखे होगी जैसा कि यह blades 3 blades true की गई है तो wind की speed की वज़े से यह rotate होते है और अल्टर्नेटर लगा होता है नीचे और यहां से बिसली जन्रेट हो जाती है लेक्ट्रिस्टी जन्रेट हो जाती है तो यह basic sources हो गए energy के thank you